हालो स्टुदेंट्स स्वागतत्व असादे यूट्यूब चैनल पर स्टेडिया ओनलाइन ते आज आपा क्लास एर्थ दे टोपिक स्टाड करन जारे इंट्रोड़क्शन तो ग्राफ एक्सरसाइज आपने कोल 18.1 लास्ट वीडियो दे विच आपा इंट्रोड़क्शन पढ़ी सी कोडिनेट्जमेट्री या इंट्रोड़क्शन तो ग्राफ दे विच आपा की की पढ़ांगे कोडिनेट्जमेट्री आपा मेन पढ़नी है जिन्दे विच एक्स एक्सिस ते वाई एक्सिस दे बारे आपा डिसकस कीता उस तो बाद आप पढ़ेया ओरीजन की उन्दा है एक्स एक्सिस से वेल्यू की उन्दी है, फिस्ट क्वादरेंट चे वेल्यू की उन्दी है, कोडिनेट थी या सेकिंड, थर्ड या फोर्थ इस तरह आपा बढ़े असी, अज आप एक्सरसाइज दो सॉलव कर जा रहे हैं, एक्सरसाइज दो नेम है 18.1, तो सब तो बहले इस तो बाद आपगो देखना है, फि प दी वेल्यू कीन्या है, क्यो दी कीन्या है, आर, एक्सरस एडर, ती, तरह तरह आणनल, देखे हो, क्लास 9 दे वेचे विए सेम टॉपिक है, सेम ही, 10 क्लास दे वेचे ए टॉपिक आएगा, तब तो पहला आपगो अपगो पी दी व जामांगे यहां उपर नूँ जामांगे ओके होण आपा देखनी है वाई दी वैल्यू ता इदर किन्नी है थ्री तब पी दी वैल्यू किन्नी हागी मेरे कॉल टू एंड थ्री मैं एक वैल्यू रीड कर ली थले नू आया ता टू ते आ गया ज़़ो मैं लेफ्ट साइड दे ता किन्ना आगया मेरे कॉल टू ता मेरे कॉल क्या हुदी वैल्यू किन्नी हागी क्या हुदी वैल्यू आगी फोर एंड टू देखो पहला मैं थले नू आया एक्स एक्सिस ते किन्ने दे कट कर रहा है फोर ते फिर मैं किया है य एक्सिस नू किन्ने दे कट कर रहा है टू हुँ थे, तो value किन्नी आगी, पहला x दी लिखांगे, फिर y दी लिखांगे, क्योंकि मैं तरु स्टार्टिंग दे वेच प्या सी, आप value की लिखांगे, pair दे वेच लिखांगे, ordered pair ordered pair ता मतलब पहला x दी value आएगी, फिर अपने य दी value आएगी, और r दी बाला जो R दी value किनी आगी जिया पर थल्ले आईए R दी value थल्ले आए किनी होगी minus 5 तो जिया अपा Y axis बल जाओ आगे तो एक इनने त्यार है 2 थे ता मतलब R दी value किनी आगी minus 5 and 2 देखो यह अपने कोल किया first quadrant यह अपने कोल किया second अपने आसी first देवेच दो में value positive होगी है देखो दो में value आपस किया positive है second quadrant देवेच X negative होगा Y positive होगा X दी value negative आगी minus 5 Y दी value किनी आगी 2 तो R दी value किनी आगी minus 5 and 2 होण आपने देखना S point S दे coordinate किया है तो अपने सब तो पहला X axis वल गए तो किनी आगी है minus 2 फिर अपने Y axis वल गए तो अभी किनी आगी है minus 2 तो third quadrant के विच दो में value negative होगी है X दी value minus 2 है Y दी value minus 2 है तो S किनी आगी है मेरे कोल minus 2 and minus 2 X दी value भी minus 2 है Y दी value भी minus 2 है अगे आगे मेरे कोल T point T point fourth quadrant है फोर्थ क्वादरंट पहला पॉस्टिव उन्दा दुज्या की उन्दा नेगटिव जे मैं उपपर नो जामा X-axis वल ता किन्ने ते जारे वैल्यू वन ते जे मैं Y-axis वल आमा ता किन्ना आरे हैं माइनस 4 ता मतलब T दी वैल्यू किन्ने आगी में रिकॉल 1 एंड माइनस 4 एसी फर्स्ट क्वास्टन दा आंस्वर जिन्दे वेच आपक ग्राफ नो रीड करके सारिया वैल्यू फाइंड करनी है पहला P फिर क्या हूँ R S एंड T पहले क्वादरन्ट 2 पोजिव, XV पोजिव, Y पोजिव, X पोजिव, Y पोजिव, Second Q फर्स्ट नेग्टिव, Second पोजिव, मतलब X नेग्टिव आगया Y की आगया? पोजिव Third Q दे बेच XV नेग्टिव, Y भी नेग्टिव, 2 में वैल्यू किया? नेग्टिव fourth quadrant देवेच x दी value positive y दी value negative ता पहली positive हागी second की आगे अपने कोल negative एसी अपने कोल first question अगे अपने कोल question number 2 question number 2 देवेच की है fill in the blanks है question की कहा रहा है मैनू question कहा रहा है 4 plotting a point on the graph we need dash and dash देखो question number 2 की है 4 plotting a point on graph we need we need dash and dash मैंनू की चाहिदा किसे point नू plot करना जादो graph देव पर ता मैंनू चाहिदा x दी value ठीक है x coordinate and y coordinate x coordinate and y coordinate दी value चाहिदी है जिन्हों आप ordered pair देवेच लिखांगे ordered pair ordered pair means पहला value x दी आगी दुझी की आगी y दी मैंनू एक x दी value चाहिदी है एक y दी value चाहिदी है जदो मैं graph नू की करना है plot करना है तैंदा answer की आगया x coordinate and y coordinate fill in the blanks है एक नंबर दे वेचे question आ सकता है okay next question number three write the coordinate of origin मैं तोनों कल भी क्या सी एक question काफी ज्यादा important है एक नंबर चे जरूर होंदा है हर साड़ होंदा 9th class दा पक्काई है 10th बेच भी कदे-कदे आएंदा question की कर रहा है coordinate लिखने औरीजन दे origin दे coordinate में कल की जस्यासी origin क्यूंद है देखो एक x-axis है एक y-axis जित्थे आपस्ट मीट कर देया that point is called as origin the origin दे coordinate क्यूंद है 00 मतलब x दी value भी 0 है y दी value भी 0 x भी 0 है थे y भी 0 है that is the coordinate of origin x-0 and y-0 next question number 4 question number 2 थे question number 3 एक number दे लिए आँगे ता तुसी एन्नों की है जरूर देखना question दे answer त्यान नेक्स्ट की करना है plot करने आपका point plot करने a दी value 3 7 b दी value है 2 5 c दी value है 4 0 d दी value 5 and 5 e दी value है अपने इकोल 0 and 2 तो f दी value की है 6 and 5 छे point देते है मैंनू a b c ते d अपका छे नूं की करना है plot करना है तो देखो maximum value की निया 7 है सब तो बड़ी value की निया 7 तप एक graph plot करांगे यह आगया अपने कोल x-axis यह अपने कोल की आगया y-axis that is y positive that is y negative that is the origin जेड़े point दो में आपस इंटरसेक्ट कर रहे है that is called as origin तर देखो maximum value 7 है तप 7 तक plot करांगे 1 2 3 4 5 6 and 7 1 2 3 4 5 6 and 7 here minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 ते minus 5 क्योंकि maximum value minus तब ऐसे है भी नहीं है ता इदर आजो minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 and minus 7 ता इनो भी अग्ये तक लिखलो minus 6 and minus 7 व्यासे आपने को negative value कोई नहीं है तो लिखन दे फैदा भी नहीं है पर चलो लेखता कोई गल नहीं होड़ आप इनू plot करना है a point की है 3 7 that mean x दी value 3 या y दी value की है 7 तो सब तो बहला x नू plot करांगे आप 3 या उपपर नू ले जांगे value नू इनू उपपर नू लेगे y दी value की नहीं है 7 और y बाड़े पासो लेकिया हो इस तरह लेकिया हो जेड़े point ते आपस इंट्रसक्ट कीता that is a.3 and 7 तो सीखी करना है जेते x positive है तो उपपर नू ले जो y भी positive है side दे लेखो जेड़े point ते meet करनगे वो अपने को a point आगे that is 3 and 7 तो a point आगे बाद वेचे नानू की करदो rough करदो जदो बनाले तो line जो मैं dotted line से नानू की करांगे अपा rough करांगे next b point 2 and 5 x दी value 2 है तो y दी value 5 है एक पासो 2 आगे दुझे पासो 5 आगया उस तो बादे ना rough करता b point की आग देखो उपर नों गया 2 इधर आगया 5 ता meet की जिथे point ते meet करके that is point of intersection ता b की आगया 2 and 5 x दी value 2 है y दी value करना है 5 next c 4 0 4 0 हो देखो y दी value करना है 0 मैं कल दस्यासी इस पूरी line दे उपर y 0 हुंदा है इस पूरी line दे उपर x 0 हुंदा है ओके ता x दी value करना है 4 y दी value 0 ता इस line दे y 0 है तो ये आगया मेरे को c point 4 and 0 इस पूरी line दे उपर की आगया point c 4 and 0 x दी value 4 y दी value 0 पर जे इस तरहां लिखे हुंदा 0 4 फिर इस थे होना सी point ये वड़ा ओके क्योंकि एस line दे x की दे 0 हुंदा है next d.5 and 5 x दी value 5 y दी value 5 ता जे इन्हों आप उपर नों लेके जाहिए इन्हों अपा इथे लेके आंदा a आगया अपने को d point 5 and 5 उस तो बादे नान की करांगे आपा rough करदागे a आगया b आगया c आगया d आगया अगे point है e 0 and 2 होन देखो x दी value 0 है x दी value किन्नी है 0 ता देखांगे आपा इस line दी value किन्नी हुंदी 0 ता ये point आगया मेरे को e point 0 and 2 ओके ए x-axis दे point है एक ही आगया y-axis y-axis दे कोण है e ते x-axis दे कोण है c होन आगया d sorry f point f किन्न है 6 and 5 x दी value 6 है y दी value किन्नी है 5 ता 6 लूप पर नो ले जो चलो y वलत नेडिप है ये नो लेके अंदी लोड नी तो एक ही आगया e point sorry f point 6 and 5 एस तरह मैं सारे जा सारे point के प्ल कर ले उपर नो ले जो इदरों किया left side से ले जो के जिते मीट कर गे और यह अपना किया गया point आ गया 8th class ते सिरफ किया positive value है सारी first quadrant जब प्लॉड करने हा 9th दे विच आपाए ना दे विच भी plot करांगे ओके पर किया 8th class ते सिरफ से सिरफ आपा पहले quadrant दे विच प्लॉड करना है यहां आपा एक्सिस दे उपर प्लॉड करने नेक्स्ट क्वेस्टन नमबर क्वेस्टन नमबर है मेरे कोल फिफ्ट राइट अब सीशा राइट अब सीशा a, b, s, i spelling तुझी चेक कर लेओ राइट अब सीशा अब सीशा ना मिनिंग क्यों दे है value of x अब सीशा ना मिनिंग क्या value of x a point देता है मेनू a point देता है 6, 5 b point 0, minus 3 c point 8 and 2 पहला दे अब आप इन्व ग्राफ न्व रफ कर दिये निदा problem create करेगा बच्चा ली अब सीशा में find करना है की की आएगा अब सीशा मतलब किनदा है value of x इन्दे वेच अब सीशा किनना आ गया 6 क्योंकि ये थे x दी value किननी है 6 तब सीशा किनना आ गया 6 ये थे किनना आ गया अब सीशा 0 क्योंकि x दी value किननी है 0 ये थे किनना आ गया अब सीशा 8 ठीक है ये किनना आ गया अपने को अंसोर आ गया अब सीशा दा meaning पता होना चीदा अब सीशा दा meaning किन दे value of x question number 6 write ordinate यहन्द इसकी लिखना आपा ordinate लिखना a.23 b.7-3 c.5-5 और इसके आपा ordinate दी value दसने ordinate दी value किनने आएगे और देखो ordinate उन्दा किया ordinate means value of y value of y तर इसके किनना आगे ordinate ord 3 क्योंकि y दी value किननी है 3 अब सीशा किनना है 2 ordinate किनना है 3 इसके किनना आगे ordinate minus 3 तर लास्ट वेच ordinate किनना आगे minus 5 अब आपा last वाड़ी value लिखनी है अब सीशा a पहला होंदा है ता पहला वाली value simple याद रखलो a पहला होंदा है ता पहली value लिख दो o पहला होंदा है ता second value लिख दो अब सीशा means value of x ordinate means value of y इसी अपने कोल first exercise 18.1 next video दे वेच्च exercise 18.2 दे बारे discuss करांगे ता पहला है लिख रखलो झाल झाल